हेलो एवरीवन, ट्रू आईएएस में आप सभी का स्वागत है। एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री की डिस्कशन को हम लोग कंटिन्यू करते हैं नाइन्थ क्लास की तमिलनाडु एनसीईआरटी से, और इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे अपनी कंटिन्यूड डिस्कशन में pre history from Australopithecus through Homo sapiens through Homo erectus and to Homo sapiens. सबसे पहला क्वेश्चन हमारे सामने ये आता है, ये तो आप सारी टर्म्स सीख ही चुके हो सिक्स क्लास की तमिलनाडु को पढ़कर हिस्ट्री की, तो इसमें तो कोई दिक्कत आप, आप लोगों को होनी नहीं चाहिए। एक अगर क्वेश्चन आ जाए आपको, हु आर वी, हमारी स्पीशीज़ का नेम क्या होता है, इंसान कौन है, तो हमारा आंसर होना चाहिए हम लोग होमोसेपियंस हैं। चलो इसकी हिस्ट्री को थोड़ा सा ट्रेस करते हैं, रूट बैक इसका जानते हैं। अफ्रीका वाली जो कहानी है जहाँ पर इंसान ने अपना पहला कदम रखा था, इतिहास इसका गवाह है। इसको थोड़ा सा डिटेल में जितना सिक्स क्लास में था उससे बियॉन्ड जाकर थोड़ा सा हम लोग यहाँ पर कुछ जानेंगे। तो बात करते हैं ह्यूमन इवोल्यूशन एंड माइग्रेशन। सबसे एक बेसिक चीज़, चिंपैंजीज, गोरिल्लास और ओरंगुटान्स अलॉन्ग विद ह्यूमंस, इनको कलेक्टिवली कहा जाता है ग्रेट एप्स। तो आपको ये स्टेट पीएससी में क्वेश्चन आ सकता है कि ग्रेट एप किसे कहा जाता है, कौन-कौन होते हैं, तो आपको वो अलग-अलग बंदर की प्रजाति के उल्टे सीधे नाम दे सकते हैं। आप बस ये याद रखना, ह्यूमंस, चिंपैंजीज, गोरिल्लास और ओरंगुटान्स, ये सारे कैटेगरी में आते हैं which are considered as great apes. इनमें से चिंपैंजी, गोरिल्लास और ओरंगुटान में से जो चिंपैंजी हैं इनको इंसानों के सबसे क्लोजेस्ट माना जाता है, सबसे करीबी माना जाता है। ठीक है, आप यहाँ पर देख लीजिए, चिंपैंजीज जो हैं ये ऐसे, ये है चिंपैंजीज, ये गोरिल्ला और ये ओरंगुटान। सारे अच्छे हैं, सारे क्यूट हैं, लेकिन फर्क क्या हुआ? फर्क क्या हुआ? है तो सारे बंदर ही। चिंपांजी, गोरिल्ला, ओरंगुटान है तो सारे बंदर ही, क्या फर्क हुआ इनमें से? मतलब फर्क, मैं ये वाली बात क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर राइटर हमें ये बोल रहा है चिंपैंजी जो है they are considered closest to humans. किस फॉर्मेट में? है तो सारे बंदर ही जेनेटिकली। इसको अभी हम प्रूफ भी करेंगे।
अभी आगे की डिस्कशन में इसको प्रूफ भी करते हैं। जो एंसेस्टर्स हैं इंसानों के, उनको हम लोग बोलते हैं होमिनिन्स, और इनका ओरिजिन जो है, जैसा कि हमने सिक्स क्लास में पढ़ा था, that can be traced back to Africa. इंसान ने पहला कदम अफ्रीका में ही उसका पाया गया पहला कदम, ऐसा मानते हैं कि सब लोग अफ्रीका से ही इधर उधर तितर बितर होकर गए। जो पहली स्पीशीज थी, एंसेस्टर्स जो थे ह्यूमंस के, होमिनिन्स, ये कैसे इवॉल्व हुए थे? They evolve from those, they evolve from those origins, और फिर ये दुनिया के अलग-अलग पार्ट में फैले in due course of time, जिसका हमने एक पूरा का पूरा एक मैप देखा था सिक्स क्लास में, आपको याद होगा। होमिनिन्स के इमरजेंस की बात करें, जो कि हमारे एंसेस्टर्स माने जाते हैं, आज से लगभग सात से पाँच मिलियन साल पहले ऐसा हुआ था कि वो इवॉल्व हुए थे, इमर्ज हुए थे। उसके बाद हमने एक प्रजाति और देखी थी स्पीशीज की सिक्स क्लास की एनसीईआरटी में, जिसको हमने नाम दिया था ऑस्ट्रेलोपिथिकस। जो स्केलेटन्स हैं ऑस्ट्रेलोपिथिकस के, which are considered as one of the early species of this tribe, ये भी अफ्रीका के अंदर ही हमें मिले हैं। यानी कि ये सारी चीज़ें जो अफ्रीका के अंदर ही डिस्कवर हुई हैं अभी तक की जो एक्सकवेशन है वो तो, वो तो यही बताती है, और जो कार्बन डेटिंग मेथड से पता लगाया गया सबसे पुराने जो अवशेष मिले हैं, कंकाल मिले हैं ह्यूमंस के एंसेस्टर्स के, इंसानों जैसे कुछ कुछ मिलने वाले कंकाल, वो अफ्रीका के अंदर ही मिले। इस बेसिस पर एक थ्योरी ये दी जाती है कि अफ्रीका से ही सब लोग इधर उधर तितर बितर होकर दुनिया के अलग अलग कोनों में गए। जो ग्रेट, ग्रेट रिफ्ट वैली है अफ्रीका के अंदर, यहाँ पर ऐसी बहुत सारी साइट्स हैं जो कि इस बात की तरफ इशारा करती है कि प्री हिस्टोरिक पीरियड के अंदर मानव कंकाल यहाँ पर है। आज के मानव नहीं, लेकिन हमारे मानवों के भी एंसेस्टर जो हैं होमिनिन्स, ऑस्ट्रेलोपिथिकस, इनके कंकाल हैं, और उनके कंकालों की ओरिजिनल फोटो जो कि अफ्रीका के आर्कियोलॉजिस्ट और एक्सकवेटर्स ने दुनिया में रिलीज करी, वो अभी मैं आपको दिखाता हूँ और उसके बारे में अभी हम पढ़ेंगे। ये देखो, ये ओरिजिनल फोटो। हाँ, हम ऊपर एक बात कर रहे थे क्या कि amongst chimpanzee, gorillas and orangutans, जो चिंपैंजी हैं उसको, उनको जेनेटिकली क्लोज समझा जाता है इंसानों के, राइट? कैसे कह सकते हैं? क्योंकि जेनेटिकली अगर समझा जाता है तो कुछ चीज डीएनए से स्टडी करी गई होगी। जो चिंपैंजी का डीएनए जब देखा गया और इंसानों से उसको कंपेयर करा गया तो 98% आइडेंटिकल ट्रेट्स निकले चिंपैंजी के डीएनए में और इंसान के डीएनए में। तो यानी कि ना औरंगुटान इतना ज़्यादा सिमिलर है इंसानों से डीएनए वाइज, मतलब, अ, जेनेटिकली, ना गोरिल्ला, वो है चिंपैंजी। इसके 98% जो जीन्स हैं वो मैच करते हैं इंसानों से डीएनए।
The great rift valley कहाँ पर है? अफ्रीका के अंदर, which is the valley like formation जो कि लगभग 6400 किलोमीटर की इसकी जो लेंथ है, जो कि रन करती है from northern part of Syria. Africa तो एक कॉन्टिनेंट है, अगर हम कंट्री वाइज बात करें तो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ सीरिया से होकर सेंट्रल मोजाम्बिक से होते हुए ईस्ट अफ्रीका के अंदर, यहाँ पर ये जो जोग्राफिकल फीचर है, यहाँ पर हमें बड़ी सारी जोग्राफिकल रीजन है, सॉरी, जो यहाँ पर हमें बड़ी सारी प्री हिस्टोरिक साइट्स देखने को मिलती हैं ईस्टर्न अफ्रीका के अंदर, जो कि हमारी स्टडी को और मजबूत कर देती है। कौन सी स्टडी को? कि अफ्रीका से ही क्या सच में इंसान ओरिजिनेट हुए क्या? ह्यूमन एंसेस्टर्स जो हैं they are divided into various species उनके फिजिकल फीचर्स के फॉर्म में। देखो हम लोग हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, प्री हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, और इससे बेटर एक्सप्लेनेशन और इससे बेटर सोर्स आपके पास हो नहीं सकता यूपीएससी में, क्योंकि देखो एग्जामिनर का कोई भरोसा नहीं है कि एक कॉन्फिडेंस, एक क्वेश्चन वो ऐसा दे दे कॉन्फिडेंस लूज करने को जीएस पेपर वन के अंदर या कहीं पर भी कि स्टेट पीएससी या यूपीएससी में prove that, proved it is often it is often assumed that कि हम लोग बंदर की पैदाइश हैं, कुल मिलाकर, मतलब अगर मैं ठोस हिंदी बोलूँ तो बंदर की पैदाइश है, इस बात को प्रूव करो। तो ये सारी चीजें ना 98% डीएनए वाला point, Australopithecus, Africa, Great Rift Valley, ये हमारे आंसर को एक पढ़ा लिखा व्यक्ति जैसे एक्सप्लेनेशन जो देता है वैसा बनाएगा। ठीक है। हाँ, तो ह्यूमन एंसेस्टर्स जो हैं इनको वेरियस स्पीशीज में डिवाइड करा जाता है इनके फिजिकल फीचर्स की फॉर्म में, ये हमने पढ़ा। अब हम लोग बात कर रहे थे अफ्रीका के अंदर बड़ी सारी ऐसी साइट्स मिली हैं कि जहाँ पर हमें कुछ ऐसे कंकाल मिले हैं जो कि ऐसा दिखता है कि वो मानव अवशेष हैं या उनके पुराने एंसेस्टर से मिलते जुलते हैं। ऑस्ट्रेलोपिथिकस का एक वन ऑफ द सबसे ओल्डेस्ट फॉसल जो हमें मिला है उसको हमने एक नाम दिया फॉसल्स ऑफ, ऐसा नाम रखा गया इसका लूसी, के इंसानों के अवशेष जिससे मिलते जुलते हैं, ऐसा कोई पहला कंकाल जो मिल, अ, मिला है वो उसका हमने नाम रखा है फॉसल्स ऑफ लूसी। ऑस्ट्रेलोपिथिकस की एक प्रजाति है ये जिसके कंकाल मिले हैं। ग्रेट रिफ्ट वैली में हालाँकि ये साइट्स आपको याद नहीं करनी है यूपीएससी के लिहाज से, लेकिन उतना ही कमीना है यूपीपीएससी। हिस्ट्री के क्वेश्चंस में ऐसी अजीबोगरीब साइट्स फेंकता है, पटकता है, जो कि आपको रेगुलर सोर्सेज, नॉर्मल सोर्सेज, बाजार की किसी भी किताब के अंदर नहीं मिलते हैं। लेकिन पेपर एनालाइज करने के बाद आप देखोगे कि बहुत सारी चीज़ें आपको तमिलनाडु एनसीईआरटी के अंदर मिलेंगी।
जिनसे यूपीपीएससी के प्रीलिम्स के अंदर स्टेटमेंट्स फ्रेम हो रही हैं, क्वेश्चंस की ऑप्शंस फ्रेम हो रहे हैं, तो एक बार देखने में याद कोई बुराई नहीं है। Great Rift Valley prehistoric sites यहाँ पर कुछ कुछ हमें मिली हैं ह्यूमन एंसेस्टर्स की अफ्रीका के अंदर। उसमें से जैसे कंट्री है ये, इसको तो आप जानते ही हो कि शैड, ठीक है, lake Turkana, Middle Awash, Hadar, Olduvai Gorge, Laetoli. फिर ये कुछ रीजन है तीन, स्टर्कफॉन्टीन, सॉर्टक्रेंस, क्रोमद्राई एंड लास्ट है टुआंग। अब भाई उधर के नाम है, हम इसमें कुछ कर नहीं सकते, एक बार बस देख लिया काफ़ी है, एक बार लर्न कर लेना काफ़ी है। लूसी को याद रखना, हमारी लूसी को, ठीक है। लूसी एक ऐसा फॉसल है सबसे पुराना, ऑस्ट्रेलोपिथिकस से अभी तक, ऑस्ट्रेलोपिथिकस की स्पीशीज से अभी तक मिलने वाला सबसे पुराना अवशेष फॉसल। इसलिए अब फॉसल है इस वजह से प्रॉपर स्केलेटन नहीं है, इसलिए इसका सर वगैरह, खोपड़ा वगैरह, बाकी, अ, जो, अ, प्रॉपर एक स्केलेटन जैसा दिखता है, इसलिए आपको यहाँ पर नहीं दिख रहा है। ऊपर एक टर्म हमने यूज करा था अभी, होमिनिन्स। होमिनिन्स से पहले एक चीज आते हैं, hominid. It refers to all species of modern and extinct great apes, जिसमें इंसान भी इंक्लूड है। वो ग्रेट एप्स के सारे स्पीशीज इंक्लूड होते हैं इस डेफिनेशन के अंदर, मॉडर्न वाले भी और एक्सटिंक्ट वाले भी ग्रेट एप्स। और ग्रेट एप्स अभी हमने ऊपर देखा, चिंपैंजी, गोरिल्ला, ओरंगुटान और इंसान, ठीक है। These are considered as great apes. ऊपर देख लो ग्रेट एप्स, ओके। ये क्वेश्चन आए ना आए लेकिन हमें पढ़ना पड़ेगा कि अगले को, जैसे मैंने आपको बताया कि वो प्रूव करने को दे दिया जाए कि प्रूव that हम लोग इससे ओरिजिनेट हुए हैं, उससे ओरिजिनेट हुए हैं। अब ये होमिनिन्स क्या है? ये एक जूलॉजिकल ट्राइब है उसी स्पीशीज की जो कि होमिनिड्स के साथ कनेक्टेड है। It refers to close relative of human ancestors और उनकी सिस्टर स्पीशीज। अब होमिनिन्स एक बड़ा अम्ब्रेला टर्म है, ये वाली बात आपको कोई सोर्सेज नहीं बताने वाला। होमिनिन्स एक बड़ा टर्म है जिसके अंदर होमोसेपियंस इंक्लूडेड हैं, मॉडर्न ह्यूमंस जो आज के हैं, जो एक्सटेंट मेंबर्स हैं। अब ये सारी की सारी वो टर्म्स यूज होंगी जो कि सिक्स क्लास में हम पढ़ चुके हैं। Homo neanderthals, Homo erectus, Homo habilis and various species of Australopithecus या ऑस्ट्रेलोपिथिकीन्स।
मुझे एक बात बताओ, कल को अगर क्वेश्चन ये आ जाए और आपको ये दिखे ही ना होमोसेपियंस वर्ड, क्या हम ऐसा बोल सकते हैं कि हम होमिनिन्स हैं, हम होमिनिन्स के पार्ट हैं? बताओ। तो आज के बाद आपको एक ब्रॉड टर्म ये जानने को मिली that we are hominins also. तो होमोसेपियंस के नोट्स जिसके भी पास हो, अंकित आपके पास हो, किसी के भी पास हो, उसके साइड के मार्जिन में जाके ये होमिनिन्स वर्ड ऐड कर लेना। अब मजेदार बात सुनो, इस होमिनिन्स ये जो अम्ब्रेला टर्म है, अम्ब्रेला कैटेगरी है, humans are the only living species of this tribe. सिर्फ इंसान ही है जो कि यहाँ से जी रहे हैं। अगर ये क्वेश्चन कल को आ जाए कि इनमें से कौन से सिर्फ लिविंग स्पीशीज हैं होमिनिन्स के, तो आपको ऑप्शन आ जाए Homo neanderthals, Homo erectus, Homo habilis, Australopithecus, Homo sapiens, तो आपका आंसर क्या होगा? होमोसेपियंस। क्या फीचर्स होते हैं इनमें? वही जो हमने सिक्स क्लास में पढ़े थे, they stand erect, दो टांगों से चलते हैं, ब्रेन साइज थोड़ा बड़ा होता है, टूल्स वगैरह यूज करते हैं प्रिसाइज वे में, जैसा कि मतलब टूल्स वगैरह इन द सेंस कि आप हथौड़ा, कुल्हाड़ी, फावड़ा, पेन चलाओ, पेन चाहे भली ऐसे करके, अ, मतलब प्रॉपर तरीके फिंगर्स का यूज करके मत चलाओ। मैं पेन तो एक मतलब एक बात बोल रहा हूँ, आप समझ जाओ कि नीडल वगैरह की बात हो रही है, मैं आज की बात कर रहा हूँ कि हम लोग ये जो प्रिसाइज तरीके से, प्रिसाइज तरीके से जो होल्ड कर सकते हैं टूल्स को, बहुत शार्प तरीके से यूज कर सकते हैं। अब मुझे एक बात बताओ, आप एक खुद चीज सोचकर बताना, एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, देखो सारा क्ले-, सारी क्लैरिटी मिल जाएगी। क्या एक बंदर सुई के अंदर धागा डाल सकता है? कोई सा भी, चाहे वो औरंगुटान हो, चिंपैंजी हो, गोरिल्ला हो, बताओ कर सकता है क्या? उतने डेडिकेटेड और फोकस के साथ कर सकता है क्या? और हमेशा सही कर सकता है क्या? और आपके ऑर्डर पे हमेशा कर देगा क्या? बताओ, हाँ कि ना? हम कर देते हैं ना, लेकिन ये है preciseness. And few of them can communicate also. यहां पर गोरिल्लास की बात नहीं होती, बस आप ये याद रखना, ठीक है, यहां पर गोरिल्लास की बात नहीं होती। अच्छा मुझे बताओ, ग्रेट एप्स में से हम लोग सबसे ज्यादा जेनेटिकली किसके साथ कनेक्टेड हैं? क्यों? क्या इसका साइंटिफिक रीजन क्या है? उनका और हमारा क्या मिलता है? 98% मिलता है। तो बताओ शाइनी, ये वाली बुक में दम है कि नहीं है? कुछ चीज अच्छी जानने को मिली, ठीक है। अब हैंडी ह्यूमंस, मतलब हाथों से जो काम कर सके और ह्यूमंस की जब प्रजाति इवॉल्व हुई, Homo habilis. Homo habilis was the earliest known human ancestors जिन्होंने टूल्स बनाए, और ये टूल्स जो हैं इनके अवशेष हमें अफ्रीका के अंदर मिले हैं आ, आज से लगभग 2.6 मिलियन ईयर्स अगो पहले।
थोड़ा सा और टाइम के पास आ जाएँ हम लोग, 2.6 से 2.5, 4, 3, 2, 1, 0, यानी कि 2 मिलियन, अराउंड 2 मिलियन ईयर्स को पहले जो स्पीशीज हैं होमो इरेक्टस के, या इसमें देख रहे हो आपको एक नया नाम मिल रहा है यहाँ पर, देखो सिक्स क्लास में एक एडिशन हो सकती है, होमो अर्गेस्टर, ये मर्ज हुए। ये जो स्पीशीज है इन्होंने हैंड एक्सेस बनाए आज से लगभग two to one million years ago पहले, और ये फिर अफ्रीका से होते हुए एशिया के भी अलग-अलग पार्ट्स में फैल गए। क्वेश्चन क्या बनेगा, ये सारे जो होमो होमो अलग-अलग प्रकार के दिख रहे हैं, इनमें से अफ्रीका के कॉन्टिनेंट को क्रॉस करने वाले पहले कौन सी स्पीशीज थी? कौन सी स्पीशीज थी? हम्म, जिसका दूसरा नाम आज आपने क्या जाना, एक नया नाम क्या सीखा, होमो अर्गेस्टर। अगर हम लोग थोड़ा सा बायोलॉजिकल इवोल्यूशनरी बेसिस पर बात करें एनाटॉमिकली, तो जो मॉडर्न ह्यूमंस हैं, जिनको हम लोग होमो सेपियंस कहते हैं, ज्ञानी व्यक्ति, they first appeared around 3 lakh years ago पहले इन अफ्रीका। और ऐसा माना जाता है कि यही वो मॉडर्न ह्यूमंस हैं जो इवेंचुअली माइग्रेट करते हैं, डिस्पर्स करते हैं, मतलब वही काइंड ऑफ इन्हीं की प्रजाति थोड़े थोड़ा थी, लेकिन अब ये होमो सेपियंस बहुत तेजी से दुनिया के हर एक कोने के अंदर फैले। और ये घटनाक्रम कब हुआ बहुत तेजी से? आज से लगभग 60,000 साल पहले। डोंट वरी, इतना डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन कहानी चल रही है तो अब मैं आपको ये तो नहीं कह सकता कि हम सिक्स क्लास में कर चुके हैं, इसको छोड़ दो, आप खुद देख लेना। एक बार मैंने पढ़ा दिया, बस आपका काम आसान है। आप इतने स्मार्ट I think हो चुके हो कि आप चीज़ों की चेरी पिकिंग कर सको। जैसे अंकिता है वो नोट्स बना रही है तो उसको पता है कि अब उसको साइड के मार्जिन जो उसने छोड़े हुए थे आज से कुछ महीने पहले सिक्स क्लास के नोट्स बनाकर, अब उसे वहाँ पर क्या-क्या ऐड करना है। ठीक है, तो आपको ये दोबारा बार-बार देखने की जरूरत नहीं कि कल को आप इसके प्रिंट निकलवा रहे हो फिर वो पढ़ रहे हो। एक बार दे रखा है, एक बार जान लिया, नई-नई चीज़ें हमें मिल गई कि हम चिंपैंजीज के साथ ज़्यादा क्लोजली एसोसिएटेड हैं, हमने दुनिया का पहला म्यूजियम देखा था इससे, इससे प्रीवियस वाले लेक्चर के अंदर, इतना काफ़ी है। प्री हिस्टोरिक कल्चर्स, जो प्री हिस्टोरिक पीरियड है वहाँ पर उसकी डेफिनेशन ये है कि वहाँ पर एक, अ, राइटिंग फॉर्म इवॉल्व होती नहीं है प्री हिस्टोरिक पीरियड में, किसी भी प्रकार की राइटिंग एविडेंस हमें नहीं मिलता। यहाँ पर जो फॉसिल बोन्स होती हैं इनको अलग-अलग स्पीशीज के अंदर क्लासिफाई करा जाता है, लाइक होमो हैबिलिस की स्पीशीज, होमो इरेक्टस, निएंडरथल्स।
Based on the lithic tools. और लिथिक टूल्स का मतलब क्या होता है? लिथिक का मतलब होता है anything which is connected to, और शुरू में ऑब्वियस सी बात है रागिनी, ये तो बट ऑब्वियस सी बात है ना कि शुरू में पत्थर के स्टोन्स यूज होते थे ना। अब इनके कल्चर को हम इन्हीं के नाम पर असाइन करते हैं, यानी कि अब आपको वो लेकर जा रहा है इस टॉपिक पर कि हम अलग-अलग कल्चर को the kind of stone tools उसी के बेसिस पर हम लोग क्लासीफाई करते हैं, like palaeolithic, mesolithic, neolithic, chalcolithic, ठीक है। जिस बेसिस पर अर्लीस्ट लिथिक असेंबलेजेस का मतलब ये होता है अर्लीस्ट जो टूल्स, स्टोन टूल्स यूज करने वाले एक पर्टिकुलर कल्चर, कल्चर कुछ थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स तक जो सर्वाइव कर सका, तो हम उसको एक एज दे देते हैं, ठीक है, एज दे देते हैं। ये इन्होंने ऐसे ही वर्ड डाला हुआ है कि ओल्डोवान टेक्नोलॉजी। ओल्डोवान टेक्नोलॉजी का मतलब ये होता है पुराने समय में क्या टेक्नोलॉजी यूज होती थी। अब यहाँ पर टेक्नोलॉजी का मतलब ऑब्वियसली बात है, अपने आपके दिमाग में हमेशा कंप्यूटर और ये सब नहीं आना चाहिए। ये भी तो एक प्रकार की उस जमाने की टेक्नोलॉजी है, शाइनी नहीं बताओ, ये भी तो एक प्रकार की टेक्नोलॉजी है। हर एक वो चीज जो इंसान का काम आसान कर सके वो टेक्नोलॉजी है ना। हम्म, क्या इन स्टोन टूल्स को बनाकर उनको हंटिंग में, गैदरिंग में कुछ भी सहायता मिली क्या रागिनी? कुछ भी? ठीक है, बहुत ज्यादा ना। तो आज से आपको अगर कोई टर्म यूज करना हो ना अच्छा सा अंग्रेजी का, तो आप ये बोलना कि अलग-अलग स्टोन टूल्स बनाकर, जिसको लिथिक टूल्स भी कहते हैं, ऐसा करके इंसानों ने एक प्रकार से उस जमाने में, अगर हम प्री हिस्टोरिक एज में टेक्नोलॉजी की बात करें तो वो होती है ओल्डोवान टेक्नोलॉजी। ऐसा क्वेश्चन कभी भी यूपीएससी में तो नहीं आएगा, लेकिन अगर किसी स्टेट पीएससी में पूछा जाए कि ये ओल्डोवान टेक्नोलॉजी इनमें से किस चीज़ को किससे रिलेटेड है, तो वहां पर लिखा हो कि the earliest stone tools used by humans, या फिर iron used in the six century BC, chariots used by Aryans, ऐसा ऐसा कुछ भी हो तो आप ये लिखना Oldowan technology is related with lithic tools, यानी कि stone tools which is used by prehistoric people. और इसी के बेसिस पर अगर इस ओल्डोवान टेक्नोलॉजी और लिथिक टूल्स को अगर हम क्लासीफाई करते हैं तो अलग-अलग असेंबलेजेस हमें क्या देखने को मिलती है, यानी कि कौन-कौन सी एजेस हमें देखने को मिलती है, पेलियोलिथिक और मीजोलिथिक कल्चर, जो कि फर्दर क्लासीफाई है lower palaeolithic, middle palaeolithic, upper palaeolithic. मुझे एक बात बताओ, जैसे जैसे इसमें इंप्रूवमेंट होती जाएगी, पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, नियोलिथिक, क्या स्टोन के शेप्स में, साइजेस में, परफेक्शन में, हेडिंग स्टाइल में इंप्रूवमेंट होगी कि नहीं होगी बताओ? होगी।
और इसमें इंसानी दिमाग यूज हो रहा है, इसलिए हम लोग इसमें होमोसेपियंस को बोलते हैं wise man. This is the reason. मतलब कभी आपको एक्सप्लेनेशन देनी हो ना अगर इसमें, आप मान लो ओडिशा पीसीएस का मेंस लिख रहे हो, ठीक है, आपको वहाँ पर क्वेश्चन आ जाए कि होमोसेपियंस का मतलब क्या होता है, what do we, what do you mean with the term homo sapiens, तो वाइस मैन आप लिख कर आ जाओगे चलो ये ठीक, ठीक है, अब इतने से तो मार्क्स मिलेंगे नहीं, तो उनको प्रूव कैसे करोगे कि उस जमाने, उस जमाने के आदमी को वाइस मैन क्यों बोला जाता है? उसने आज की दुनिया तो बसा ली चलते चलते, वो तो चलो ठीक है, लेकिन आप ये बोलना कि वो ओल्डोवान टेक्नोलॉजी यूज करता था, लिथिक टूल्स यूज करता था, उसने पत्थर को इस प्रकार से यूज करा कि उसने अपनी हंटिंग और गैदरिंग सोसाइटी जो कि उस जमाने की वास्तविकता थी, उसने अपनी जिंदगी आसान बनाई। और जैसे ही वो फिर सेटल्ड लाइफ बिताने लगा धीरे धीरे करते करते, जब खेती बाड़ी इवॉल्व, इवॉल्व हो गई, उसके बाद से उसका दिमाग फिर है और ज़्यादा डाइवर्सिफाई चीज़ों में सोचने लगा। ये वही वाली डिस्कशन है इसमें जो हमने सिक्स क्लास की एनसीईआरटीज वगैरह में और तमिलनाडु में करी थी, ठीक है। जो अब मैं एक आपको एक चीज़ और बताता हूँ, जो चिंपैंजीज हैं और जो पिग्मी चिंपैंजी है, ठीक है, जिनको बोनोबो भी बोला जाता है, ये हमारे क्लोजेस्ट लिविंग रिलेटिव्स हैं। ये अगेन एक क्वेश्चन है जो कि आपको यूपीपीएससी में आ सकता है एज वेल एज एमपीपीएससी में, ठीक है। Chimpanzee and the pygmy chimpanzee जिसको बोनोबो कहते हैं। अब ये आ, मैं आपको पिग्मी चिंपैंजी भी दिखा देता हूँ। ये तो हो गया चिंपैंजी और पिग्मी चिंपैंजी, बिल्कुल जेंटलमैन की तरह चलता है ये। एक फोटो थी इसकी, कहाँ गई? अच्छा हाँ ये रही। कि देखो बच्चे को टांग कर, ये सेम ऐसा नहीं लग रहा शाइनी कि असम के अंदर जो टी प्लांटेशंस होते हैं वहां पर जैसे वो बच्चे को टंगा कर वो तोड़ती रहती है कि पत्तियां <laughs> लटका कर बच्चे को, है ना, ये चीज़ है। अब मुझे एक बात बताओ ठकुराइन, अब ये मतलब ऐसा नहीं लग रहा कि जानवरों में भी कुछ ज़्यादा इंटेलिजेंट जानवर है ये, है ना, जिसको इतनी समझ है कि अपने बच्चे को टंगा कर रखना है, गिरने नहीं देना, है ना, और चल रहा है दो पैरों पे, चाहे भले ही फिर बाद में कैसा भी बढ़ती पोस्चर कर ले, लेकिन ये देखो ये सेम ऐसा नहीं लग रहा अब इसमें जे जो कि कॉफ़ी और टी प्लांटेशन पे काम करती हैं जो औरतें, मतलब वो करके बास्केट लेकर बच्चे को आके टंगाना, है ना। देखो ठकुराइन तुम्हें पाउड दे रहा है ये देखो।
तो यही है, ठीक है। पिग्मी चिंपैंजी थोड़ा सा ज़्यादा इंटेलिजेंट स्पीशी मानी जाती है बोनोबो की। आपको ये टर्म याद रखने है, एक चिंपैंजी या इसकी जगह जैसे एक ये टर्म आए, या तो पिग्मी चिंपैंजी या जो टर्म यूज हो अल्टरनेटिवली बोनोबो, बोनोबो। तो आपको ये याद रखना है, ये क्लोजेस्ट लिविंग रिलेटिव्स हैं। हम ज़्यादा एसोसिएट चिंपैंजी के साथ ही करते हैं, ऑब्वियसली बात है, पिग्मी चिंपैंजी कह लो, बोनोबो कह लो, चिंपैंजी कह लो, ब्रॉडर कैटेगरी तो चिंपैंजी है। इसी के साथ हम एसोसिएट करते हैं 98% जेनेटिकली एसोसिएट करते हैं 98% क्योंकि डीएनए में सिमिलैरिटीज है, ठीक है। इस डिस्कशन में दोस्तों फिलहाल इतना ही। Thank you very much for discussion.